बिग बॉस सीजन 14 के घर से बाहर निकल चुकी है जैस्मीन बसीन जैस्मीन बसीन के बाद जैस्मीन बसीन के निकलने के बाद बिग बॉस सीजन 14 के घर में कैसा है हाल एली गुनी का उनके बॉइफरेंड का हाल कैसा है आईए हम आपको बताते हैं और जैस्मिन बसीन के निकलने के बाद एली गुनी ने बड़ा काम किया इसके बारे में भी हम आपको आज़के खास रिपोर्ट में बताएंगे दरसल में बिग बॉस सीजन 14 के लाइफ फीड में आप सभी दरशक देख रहे हैं कि जैस्मिन बसीन के निकल जाने के बाद एली गुनी को नया साथी मिल चुका है और साथी साथ राहुल वैदे उनके साथ हैं राहुल वैदे उनके सपोर्ट सिस्टम बनकर खड़े हुए हैं अभीनो शुकला उनके साथ हैं और साती साथ रूबिना दिलाइक भी उनी के साथ हैं और साती साथ ऐली गोनी जो हैं वो काफी उदास दिखाई दे रहे हैं बिग बॉस सीजन 14 के लाइफ फीड में और साती साथ हम आपको बता देना चाहते हैं कि लाइफ फीड में उनका जो माइक है वो काफी ज़्यादा सुर्ख्यों बटोर रहा है और उनका जो माइक पहले हुआ करता था हैस्टाइक एली गोनी नाम से उनका माइक लेकिन जैस्मिन बसीन के बिग बॉस सिजन 14 के घर से चले जाने के बाद बाहर निकलने के बाद उनका जो माइक है, वो माइक है, हैस्टैक जैस्मिन बसीन में तबदील हो गया, हलाकि ये सारी की सारे चीज़े जो है एली गुनी ने किया है, एली गुनी और जैस्मिन बसीन एक दूसरे से प्यार करते थे, इस बारे में भी आप सबी दर्शक जानते और साथी साथ आप सबी तर्शक ये भी जानते हैं कि E File souvent V recommendations जाने के बंदन भी बंदन भी बंदने वाले हैं और ऐसाथ एलिकोष जायद इसलिक की जाए अब बतानी के जरुत नहिए आप सबी तरख को नहीं है और साती साथ एली गोनी बार बार यही कह रहे थे कि मेरी वज़े से तेरा खेल खराब हुआ है और साती साथ शायद इसी वज़े से एली गोनी सीने से लगा कर रखना चाहते हैं जैस्मिन बसीन को भी जास्मिन बसीन को याद कर रहे हैं एली गुनी और साती साथ एली गुनी के लिए एली गुनी की याद में एली गुनी की याद में जास्मिन बसीन ने अपना जो कुछ पर्फ्यूम है वो वहाँ पर छोड़ा हुआ रहता है एली गुनी के लिए और एली गुनी रात के व अपने कमेंट के थूँ जरूर बताएं तब तक लिए बने रहे हमारी यूटूब चानल के साथ विक टिवी न्यूस की रिपोर्ट